Hello everyone, welcome to Ramanujan school of studies zero to infinity. ये मैथमेटिक्स का CLASS-7TH का फर्स्ट चैप्टर का थर्ड लेक्चर है। चैप्टर का नेम है INTEGERS. हमने फर्स्ट टू वीडियोस में क्या पढ़ा है, एडिशन और सब्ट्रैक्शन के बारे में किया है और एक में हमने 1.1 और 1.2 एक्सरसाइज किया है। तो आज का हमारा वीडियो है MULTIPLICATION पे। MULTIPLICATION का मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग है रिपीटेड एडिशन। रिपीटेड एडिशन का मतलब क्या है? रिपीटेड एडिशन का मतलब है कि सी हियर, अगर हमें थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, तो इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, थ्री प्लस, मतलब थ्री को फाइव टाइम्स प्लस करना है, ऐड करना है, three plus three plus three plus three plus three is equal to कितना हो गया ये फिफ्टीन। मतलब थ्री को अगर फाइव से मल्टीप्लाई करना है तो थ्री को फाइव टाइम हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, तो ये क्या हो गया, रिपीटेड एडिशन। अब सी हेयर एक और चीज़ है, अगर हमें टू को फोर से मल्टीप्लाई करना है, हमेशा कॉन्सेप्ट क्या है कि आ, इस साइड वाले से इतनी टाइम्स हमको उसको ऐड करना पड़ेगा। अगर जो राइट में है, जो फिगर इंटीजर राइट में है, उतनी टाइम्स वो एडिशन होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, two plus two plus two plus two is equal to eight. Simple जो मैथमेटिक्स का MULTIPLICATION का कॉन्सेप्ट है वो ये कहता है। मान लीजिए यहीं पे हमें फाइव इंटू थ्री करना है तो फाइव को हम थ्री टाइम्स ऐड करेंगे, plus five is equal to fifteen. तो ये है सिंपल मीनिंग ऑफ MULTIPLICATION. हमारा यहाँ पे INTEGERS चैप्टर्स में बेसिकली हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो नेगेटिव और पॉजिटिव को लेके है। तो हम नेगेटिव नंबर्स को, INTEGERS को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं और क्या कॉन्सेप्ट यूज़ करते हैं ये पढ़ेंगे। यहाँ पे जो साइंस हैं, पहले तो साइंस का मल्टीप्लाई आप देखिए कि किस तरीके से होता है। साइंस का मल्टीप्लाई क्या होता है, माइनस और दूस मल्टीप्लाई बाय प्लस, तो ये क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। ओके, अगर दोनों साइन प्लस के हैं और उसको हमें मल्टीप्लाई करना है तो वो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अगर हमारे दोनों साइन क्या है, माइनस के, माइनस के अगर साइन है तो वो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। Minus minus plus, plus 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 और माइनस प्लस माइनस। तो यहाँ पे आप सिंपल सा कॉन्सेप्ट देखिए, अगर एट को हमने टू से करना है मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे एक साइन कौन सा है, पहले हम साइन का MULTIPLICATION करेंगे, तो एक साइन क्या है, यहाँ पॉजिटिव इंटीजर है और ये नेगेटिव इंटीजर है, तो साइन तो हमारा क्या हो जाएगा, नेगेटिव साइन हो जाएगा। और जब हम मल्टीप्लाई करेंगे एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, माइनस सिक्सटीन। ये तो है सिंपल मल्टीप्लाई कैसे करना है। अगर इस कॉन्सेप्ट को अगर हम नंबर लाइन पे देखना चाहें तो सी हियर, अगर हम इस कॉन्सेप्ट को नंबर लाइन के हिसाब से सम, समझेंगे तो ये किस तरीके से समझेंगे। आ, नंबर लाइन में मैंने गैपिंग कर दी है टू टू की, ज़ीरो टू फोर सिक्स एट, यहाँ पे ये नंबर्स हैं एक्चुअली, अभी मैं आपको शो नहीं कर रही हूँ। Next see here, two minus two minus four minus six minus twelve minus fourteen minus sixteen minus eighteen. तो अगर हम एट को माइनस टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे उसको कि नंबर लाइन पे हम टू टाइम्स लेफ्टवर्ड जाएंगे एट के सीक्वेंस में। See here, first eight one and first second eight two times, हम टू टाइम लेफ्टवर्ड गए। लेफ्टवर्ड क्यों गए, क्योंकि हमारे पास एक माइनस का साइन है, तो हम उसको लेके लेफ्ट साइड जाएंगे और ये हमारा क्या आ जाएगा, टू टाइम्स एट को टू टाइम्स किया है तो ये हमारा क्या आंसर आएगा, माइनस सिक्सटीन। सी here minus sixteen. तो नंबर लाइन का कॉन्सेप्ट ये है। और जो मैंने आपको बताया है कि बेसिक कैलकुलेशन किस तरीके से होगी अगर नेगेटिव इंटीजर है, अगर वन नेगेटिव है और वन पॉजिटिव इंटीजर है तो मल्टीप्लाई की कैलकुलेशन किस तरीके से होगी। नाउ सी हियर, आप देखो हमारे पास दोनों जो इंटीजर है वो दोनों नेगेटिव के हैं। तो सबसे पहले हमने क्या सॉल्व करना है, सबसे पहले हम सॉल्यूशन जब करेंगे तो हम पहले साइन जो यहाँ पे है उसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो मैंने आपको अभी बताया है कि माइनस के दोनों साइन का क्या हो जाएगा, वो माइनस माइनस प्लस, तो हमारा यहाँ पे क्या आंसर आ जाएगा, आंसर हमारा पॉजिटिव होगा, क्योंकि दोनों सेम साइन है, दोनों माइनस है, चाहे दोनों प्लस के साइन हो चाहे दोनों माइनस के साइन हो, तो हमेशा क्या उसका MULTIPLICATION क्या हो जाएगा, पॉजिटिव रहेगा। और three into five is equal to three into five अगर सिंपली किया जाए तो फिफ्टीन, और अगर हमने इसे माइनस के साथ, माइनस इंटीजर के साथ किया है तो क्या आ जाएगा, सॉरी तब भी हमारा ये प्लस फिफ्टीन ही रहेगा, मतलब आंसर हमारा इन बोथ कंडीशन फिफ्टीन ही आएगा, पॉजिटिव फिफ्टीन। ओके, नेक्स्ट हम जा रहे हैं एक्सरसाइज सॉल्व करने के लिए। सी हियर EXCERCISE-1.3, 1.2 तक हमारा कंप्लीट हो गया। 1.3 में से कुछ सम, क्योंकि बहुत बड़ी एक्सरसाइज है, कुछ सम्स हर एक पार्ट में से मैंने यहाँ पे लिए हैं, तो हम सॉल्व करते हैं इसको। फर्स्ट है थ्री इंटू माइनस वन, तो इसका सोल्यूशन क्या होगा, पहले हम साइन मल्टीप्लाई करेंगे, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा, नेगेटिव में हमारा आंसर आएगा। थ्री इंटू वन क्या हो जाएगा, three into minus one is equal to minus three answer. Okay, see here second sum, दोनों साइन पॉजिटिव है तो हमारा आंसर ऑब्वियसली किसमें आएगा, वो आएगा पॉजिटिव आंसर आएगा। और ट्वेंटी वन इंटू थर्टी, तो क्या कैलकुलेशन हो जाएगी यहाँ पे, सी ये हो जाएगा हमारा सिक्स थर्टी, सिक्स थर्टी। नेक्स्ट हमारी कैलकुलेशन आती है, see here one positive, sorry one negative, second भी नेगेटिव है और थर्ड पॉजिटिव है, तो यहाँ पे क्या है, दो हमारे पास नेगेटिव है, तो आंसर हमारा क्या होगा, पॉजिटिव में ही आंसर आएगा। तो इसकी कैलकुलेशन हो जाएगी minus twelve into minus eleven, अगर हम सिर्फ इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो वन थर्टी टू आएगा हमारा, मल्टीप्लाई बाय टेन, तो इसकी कैलकुलेशन, इसका आंसर आएगा one three two zero. Okay, next हमारा सम सी हेयर, यहाँ पे तीनों साइन नेगेटिव के हैं, तो ये दो साइन अगर हमारे पास नेगेटिव है तो ये तो पॉजिटिव हो गया, और फिर जो आंसर पॉजिटिव में आएगा उसको अगर हम माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर जो आएगा वो नेगेटिव में आंसर आएगा। See here minus eighteen into minus five into minus four, तो पहले हम सिर्फ इन दोनों को सॉल्व करेंगे, तो इन दोनों को सॉल्व करके हमारा आ जाएगा नाइन्टी इंटू माइनस फोर, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री सिक्सटी, तो ये सॉल्यूशन है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, minus three, minus six, minus two and minus one, चारों हमारे क्या है, नेगेटिव INTEGERS हैं, नेगेटिव साइन है, तो पहले हम इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे और इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे, तो इसका क्या आ जाएगा, एटीन आएगा हमारे पास, इंटू टू, तो हमारा आंसर क्या हो गया यहाँ पे थर्टी सिक्स। ये पार्ट वन के क्वेश्चंस थे। नेक्स्ट हमारा सेकंड पार्ट आ रहा है। सी दिस क्वेश्चन वेरीफाई करना है हमें इसमें कि ये जो है लेफ्ट हैंड साइड वाला और राइट हैंड साइड वाला, ये दोनों इक्वल है या नहीं है। तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमारा सबसे पहले क्या होगा, ब्रैकेट सॉल्व होगी इंटू यहाँ पे सेवन प्लस माइनस, तो ये क्या हो जाएगा माइनस, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा फोर। इस साइड को अगर हम सॉल्व करते हैं तो eighteen into seven one twenty six plus इस ब्रैकेट में क्या आ जाएगा एटीन थ्री ज़ा fifty four minus fifty four. Okay, तो ये हमारा सॉल्व एटीन फोर ज़ा seventy two is equal to, और यहाँ पे वन ट्वेंटी सिक्स में से प्लस माइनस माइनस, अगर हम माइनस करते हैं तो ये भी हमारा सेवेंटी टू आ जाएगा। तो ये वेरीफाई होता है कि left hand side is equal to right hand side. Next question देखिए यहाँ पे, ये भी इसी का सेकंड पार्ट है। नेक्स्ट पार्ट सी, सॉरी ये फाइव नंबर क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करना है। See here twenty six into minus forty eight, पहले इस पार्ट को सॉल्व किया जाएगा और देन इसको, और फिर जो बीच का साइन है उसको हम सॉल्व करेंगे। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके सी है, अगर हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं ट्वेंटी सिक्स माइनस फोर्टी एट तो ये हो जाएगा minus one two four eight plus यहाँ पे माइनस और माइनस का तो ये क्या हो जाएगा हमारा पॉजिटिव हो जाएगा, और ये one seven two eight multiply करने के बाद, और जब सी here one minus का साइन है और वन प्लस का साइन है तो क्या हो जाएगा ये प्लस माइनस माइनस, तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा फोर एटी। इसको सॉल्व करने का एक तो ये सिंपल तरीका है जो हम कर रहे हैं। इसको यहाँ पे हमें देखिए बोला गया है सूटेबल प्रॉपर्टीज़ यूज़ करनी है, तो मल्टीप्लाई का इसका जो सेकंड तरीका है सॉल्यूशन का वो क्या होगा, जो प्रॉपर्टीज़ हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। सी हियर ये हमारे पास क्वेश्चन है माइनस थर्टी सिक्स, तो हम इसमें क्या करेंगे, सी बीच में जो कॉमन है वो प्लस का साइन है, हम यहाँ पे फोर्टी एट और फोर्टी एट को क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे बाहर, फोर्टी एट माइनस फोर्टी एट क्योंकि माइनस फोर्टी एट है, और ब्रैकेट में जाएगा twenty six minus thirty six.
ओके, तो माइनस फोर्टी एट और माइनस करके क्या हो जाएगा, माइनस टेन आएगा, माइनस हुआ प्लस बड़े जो है उसका साइन लगेगा तो माइनस टेन। अब जब हम फोर्टी एट को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास फोर एट्टी आ जाएगा आंसर सेम। और साइन कौन सा यहाँ पे लगेगा, क्योंकि दोनों साइन हमारे माइनस के हैं तो साइन कौन सा लगेगा, पॉजिटिव रहेगा, तो हमारा ये आंसर है। तो यहाँ पे हमें सूटेबल प्रॉपर्टीज़ की बात कर रहा है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, ये जो मेन तरीका है वो ये है, कैलकुलेशन इस तरीके से भी की जा सकती है, बट जो एक्चुअल सॉल्यूशन होगा वो इस तरीके से होगा इसका। नेक्स्ट इसका बी पार्ट है, सी हियर. अब इसमें भी देखिए अगर हम सिंपल कैलकुलेशन करते हैं, ये भी सेम ही उसी का सेकंड पार्ट है, तो अगर हम इसको सिंपल कैलकुलेशन करते हैं तो हम क्या करेंगे, seven multiply by fifty minus two forty eight, और इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास थ्री थर्टी सिक्स। बट हमें प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करना है इसमें, तो प्रॉपर्टीज़ का क्या मतलब है, यहाँ पे क्या मतलब है, यहाँ पे मतलब है कि सेवन को पहले फिफ्टी से मल्टीप्लाई करना है, देन टू से भी मल्टीप्लाई करना है, और जो आंसर आएगा उसको हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। सी हियर क्वेश्चन है हमारे पास फिफ्टी माइनस टू, तो ये किस तरीके से होगा, seven into fifty one minus seven into two. Next step आएगा सेवन, ये थ्री फिफ्टी हो जाएगा, थ्री फिफ्टी माइनस फोर्टीन, तो हमारा आंसर यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, थ्री थर्टी सिक्स। तो अगर हमने सिर्फ आंसर निकालना है तो वो इस तरीके से निकलेगा, बट जो बेसिक कैलकुलेशन है उसकी प्रॉपर्टीज़ के साथ वो ये वाला फैक्टर से सॉल्यूशन होगा। नेक्स्ट पार्ट आता है हमारा, सी हियर, यहाँ पे कुछ फिलिंग दी ब्लैंक्स है, इसको हमने सॉल्व करना है कि ब्लैंक्स में जो है वो क्या आएगा। तो माइनस थ्री को किस चीज़ से मल्टीप्लाई करेंगे कि ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। सिंपल सा है कि अगर हम नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सेवन ट्वेंटी सेवन आएगा, बट हमने साइन का भी ध्यान रखना है यहाँ पे, यहाँ पे साइन पॉजिटिव है तो हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे ताकि दोनों साइन हमारे क्या हो जाए, सेम रहे और आंसर हमारा पॉजिटिव में आए। यहाँ पे देखिए five into what is equal to minus thirty five, minus thirty five आए तो हम सेवन से अगर करेंगे तो हमारे दोनों तो पॉजिटिव रहेंगे तो आंसर हमारा पॉजिटिव में होगा, बट हमें आंसर नेगेटिव में चाहिए इसलिए हम माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे। सी हियर नेक्स्ट में क्या कह रहा है, dash into minus eight is equal to minus fifty six, तो सेवन से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फिफ्टी सिक्स हमारा आ जाएगा, क्योंकि एक साइन हमारे पास ऑलरेडी दिया हुआ है माइनस का, ये हमें पॉजिटिव ही लेना है। आगे नेक्स्ट 132 आंसर आना चाहिए। किस चीज़ को 12 से मल्टीप्लाई करेंगे कि 132 आंसर आएगा हमारा। तो यहाँ पे हम अगर 11 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 132 आ जाएगा, बट हमारा माइनस में आएगा क्योंकि यहाँ पे माइनस का साइन है, तो हमें दूसरा भी माइनस का साइन लेना पड़ेगा ताकि ये दोनों हमारा आंसर पॉजिटिव करें। I hope कि आप सबको ये समझ में आए हो जितना भी मैंने समझाया है। Thanks for watching. Please subscribe this channel and share more and more. Thank you. Have a nice day.